नमस्कार मैं हुश पेता चाओ और आप देख रहे हैं हमारा खासकार क्रम धर्म जीवन में खुशियां हों कोई गम ना हों तो कितना अच्छा रहेगा लेकिन हर इंसान के साथ कुछ ना कुछ परिशानी लगी रहती है कुंडली में अगर शनी की बुरी छाया पर जाए तो जीवन में तमाम तरह की दिक्कतें आ जाती है लेकिन ऐसा नहीं है कि शनी सिर्फ पीड़ा या कश्ठी देते हैं शनी तो सिर्फ कर्मों का फल देते हैं जैसा कर्म वैसा ही फल आज हम आपको शनी से जुड़ी ऐसी तमाम रोचक बाते बताएंगे और करेंगे शनी की महिमा का बखान तो चलिए निकलते हैं धर्म की यात्रा पर शत्रू या मित्र हैं शनी क्या सिर्फ कश्ट देते हैं शनी कितनी लाबकारी है शनी उपासना शनी के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है कोई शनी से डरता है कोई शनी की भक्ती में ही रमता है लेकिन क्या है शनी देव की सच्चाई कौन है शनी क्या है शनी कैसे शनी को प्रसंद करें कैसे शनी की कुद्रिश्टी से बचें ये सारी जानकारे आज हम आपको देने जा रहे हैं आज हम आपको शनी से जुड़े वो तीन अद्भुत मंदर के बारे में भी बताएंगे जहां पर शनी शिला के दर्शन करने के बाद दुख संताप खत्म हो जाते हैं लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं शनी देव के बारे में कुछ रोचक बाते शनी देव के बारे में बहुत से पुरानों में जख्र है शनी को सूर्य पुत्र माना जाता है लेकिन साथ ही पित्रिशत्रू भी शनिदेव को मारक, अशुब और दुख का कारक मारा जाता है पस्चिम के जोतिशी भी उन्हें दुख देने वाला ही मामते हैं मोक्ष अगर कोई दिला सकता है तो वो एक मात्र शनिदेव ही है शनिदेव प्रकृती में संतुलन पैदा करते हैं शनिदेव हर प्राणी के साथ म्याय करते हैं शनिदेव के बारे में अक्सर चर्चा रहती है कि वो देव है या कोई ग्रह लेकिन कई पुराणों में शनि को लेकर अलग-अलग जिक्र देखने को मिलते हैं पत्न पुराण के मुताबिक शनि प्रकृत से राजजी को बचाने के लिए राज़ा दशुरत ने उनसे मुकाबला किया था राज़ा दशुरत का पुरिशाष देख शनि ने उन्हें वर्दान दिया था राजा दशुरत ने विदिवत इस्तूतिकर शनी देव को प्रसंद किया था ब्रह्म वैवर्द पुरान के मुताबिक शनी ने पारवती जी से कर्म और फल की चर्चा की थी शनी ने मा पारवती से कहा था कि मैं सौ जन्मों तक जातक की करनी का फल देता हूं विश्नो प्रिया मालक्ष्मी ने शनी से जातकों की धनहानी के बारे में पूछा था शनी ने तब कहा था कि मातेश्वरी परमात्मा ने उन्हें तीनों लोकों का न्याय धीश्नियुक किया है इसलिए जो भी तीनों लोकों के अंदर अन्याय करता है उसे दंड देना मेरा काम है ये तो बात हुई उन व्याख्यानों की जिनका अलग-अलग पुराणों में जिक्र है लेकिन पुरातन हिंदू कथाओं में भी कुछ खटनाएं ऐसी है जिनमें शनिदेव और उनके द्वारा दी गई सजा को भुगतने वालों का जिक्र भी है जिनमें पहला नाम आता है राजा हरिश्चंद्र का राजा हरिश्चंद्र को दान देने का अभिमान हो गया था इस अभिमान के कारण सब्तनिक बाजार में उन्हें बिकना पड़ा था यहां तक केश मशान के रखवाली करनी पड़ी थी राजा नल और दम्यंती को पापों की सजा के लिए दर दर भटकना पड़ा था भूक मिटाने को भूनी गई मचलिया तक पानी में तैर कर भाग गई थी महान राजाओं को भी उनके पाप कर्मों का फल शुनिदेव जरू देते हैं तो साधारन मनुश्र की क्या विसाथ जो कोई भी किसी तरह का पाप कर्म करता है फिर वो चाहे जाने में किया जाए या अंजाने में उसे कर्मों का फल तो भूगतना पड़ता ही है तो चली अब आपको शनी के रंग रूप के बारे में भी कुछ बताते है मतश्य पुराण में शनीदेव के रूप रंग का जिक्र है कहा गया है कि शनीदेव का शरीर इंदर कांति की नील मनी जैसी है वो गिद्द पर सवार हैं, हाथ में धनुश्बान हैं एक हाथ वर मुद्रा में है, शनीदेव का विक्राल रूप भयावा भी है शनी सीमा ग्रह कैलाता है, क्योंकि जहां पर सूर्य की सीमा स्वाप्त होती है वही से शनी की सीमा शुरू हो चाती है जगत में सच्चे और जूटे का भेज समझना शनी का विशेश कुण है शनीदेव कष्ट कारक है, विपती, कष्ट, निर्धन्ता देने के साथ साथ बहुत बड़े गुरू और शिक्षक भी है जब तक शनी की सीमा से प्राणी बाहर नहीं होता, उसकी उन्नती संभव नहीं है अच्छे और शुब कर्मों वाले जादकों के कुण्डली में उच्च होकर शनी उनके भागी को बढ़ाते हैं अगर कर्म निंदनिये और कुरूर हो तो शनी उनके कुण्डली में नीच का होकर महा कंगाली की ओर ले जाते हैं चाहे जातक का भाग कितना ही जोरदार क्यों न हो। जनने वाली पीड़ा हर लेते हैं। ऑाग कितना कितना ही जो कितना ही। झाल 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 झाल